Hello guys, very warm welcome to everyone. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज एक ऐसा टॉपिक टच करने वाला वाले हैं जो बहुत लोगों ने क्वेश्चंस पूछा और बहुत ही ज़्यादा फ्रीक्वेंट क्वेश्चन होता है ये कि bulking कैसे कर सकते हैं, कौन-कौन सा फूड्स है जो bulking में हमारे हेल्प करता है। तो मैं आज कुछ फूड सोर्स के नाम बताऊंगा जो कि आपके bulking मोड में स्पेशली इन्वेंटर्स आपको बहुत हेल्प करेंगे। तो सबसे पहली बात कि जब भी, भी आप bulking करने का सोच रहे हो तो ये एक चीज़ माइंड में रखना कि आपको कैलोरी सरप्लस रखना पड़ेगा। मतलब कि आपका जितना बॉडी रिक्वायर्ड कर जितना बॉडी को न्यूट्रिशन रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा आपको खाना पड़ेगा। And in the same time आपको वर्कआउट का इंटेंसिटी भी बहुत हाई रखना पड़ेगा, क्योंकि ऑब्वियसली आप bulking कर रहे हो, आप मसल इंक्रीज करोगे, आप मसल फटीग करोगे तभी मसल ग्रो कर पाएगा। तो इसके लिए आपको कैलोरी सरप्लस में रहना पड़ेगा, प्लस हाई इंटेंसिटी वर्कआउट करना पड़ेगा। Now coming to some some food source which is important for bulking. सबसे पहले आपका आता है एग्स। एग्स, फिर आप बहुत लोग क्लेम करेंगे कि यार एग्स में तो प्रोटीन होता है, ये bulking में कैसे हेल्प करेगा। तो एक, एक, एक एग्स में दो तरह के होते हैं, एक प्रोटीन भी प्रेजेंट होता है, एक फैट भी प्रेजेंट होता है। और जो उसमें फैट प्रेजेंट होता है वो सैचुरेटेड फैट प्रेजेंट होता है। बहुत लोग कि फैट तो बॉडी के लिए हार्मफुल है, बट ऐसा नहीं है, saturated fat is good for your body. तो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट सोर्स है एग, जो कि आपके bulking में हेल्प करता है। बट अगर आप होल एग ले रहे हो तो सिर्फ दो ही तीन लो, ऐसा नहीं कि अगर आप ये bulking में हेल्प कर रहा है तो दस या बारह एक एक साथ खा जाओ, ना जी ना। अगर आप होल एग ले रहे हो तो two to three is enough. बहुत सारी चीज़ें जैसे ये हेल्दी कोलेस्ट्रॉल देता है, रेडियो बैड कोलेस्ट्रॉल को हटाता है, आर्टरी डिजीज से हमारे ये छुटकारा पाता है, जैसे ब्लड क्लॉट, ब्लड प्रॉब्लम्स, ये सबसे दूर करता है। तो एग्स बहुत ही एक इंपॉर्टेंट सोर्स है bulking के लिए। तो हमारा दूसरा सोर्स आता है, और हाँ एक चीज़ और, सॉरी मैं भूल रहा हूँ, एक sixty to sixty five gram calorie contain करता है। एक एक में sixty to sixty five gram calorie होता है, एंड एक एक में protein I think four to six gram protein होता है। Now coming to second source. Second source है हमारा स्वीट पोटैटो। हाँ, ये बहुत ही एक, इसे हम लोग शकरकंदी भी कहते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है कार्बोहाइड्रेट्स का। और ये एक ऐसा न्यूट्रिशन है जो आपको लंबे तरह, लंबे टाइम के लिए एनर्जी दे सकता है, लंबे टाइम के लिए आप सस्टेन कर सकते हैं। स्वीट पोटैटो हमेशा मार्केट में मिल सकता है, तो आप इसको एज अ प्री वर्कआउट ले सकते हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है, आपके bulking में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। इसका ग्लाइकेम सॉरी ग्लाइकेमिक इंडेक्स बहुत लो होता है। अब ग्लाइकेमिक इंडेक्स का मतलब क्या हुआ कि वो कोई भी चीज़ अगर आप स्वीट में लेते हो तो वो आपका शुगर लेवल बढ़ा देता है, बट इसका ग्लाइकेमिक इंडेक्स इतना लो होता है कि आपके ये शुगर ब्लड शुगर को इंक्रीज नहीं करेगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड सेकेंड चीज़, इसमें पोटेशियम प्रेजेंट होता है और पोटेशियम आपके वर्कआउट में आपके बॉडी को, आपके ब्लड को डायरेक्ट पोटेशियम मिलेगा तो आपको बहुत वर्कआउट में हेल्प करेगा। तो ओवरऑल एक, एक ये एक ऐसा नेचुरल कार्बोहाइड्रेट्स है जो कि bulking में तो हेल्प करेगा ही, बट आपके उसके अलावा आपके बॉडी के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है। तो I hope you understand. तो हमारा थर्ड आता है ओट्स। ओट्स ओट्स तो मैं खुद लेता हूँ ब्रेकफास्ट, क्योंकि ओट्स एक ऐसा कम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें ये हाई इन फाइबर होता है, rich in rich in vitamin and minerals होता है। एंड ओट्स की सबसे अच्छी चीज़ है कि इसमें कैलोरीज कम होता है, बट आप लंबे समय के लिए सस्टेन कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आप ब्रेकफास्ट खा लोगे तो वो ईजिली स्लोली डाइजेस्ट होता है, लाइक वो आराम से आपके पेट में ज़्यादा देर तक रहता है, तो जो कि आपके बॉडी के लिए बहुत हेल्पफुल होता है। कैलोरी कम है बट वो इफेक्टिव बहुत ज़्यादा। तो ओट्स एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स है जो भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है आपके मसल बिल्डिंग में। Now our fourth is rice. अब दो डिफरेंट आता है, white rice and brown rice. See the difference between brown rice and white rice is, brown rice में कैलोरी ज़्यादा होता है बट वो सस्टेन कम पर, कर पाता है, और वाइट राइस आप कैलोरी ज़्यादा लो और वो कम खा पाएगा। फॉर एग्जांपल कि वाइट राइस का फंक्शनिंग ऐसे होता है कि आप पेट भर के भी खा सकते हो उसको और आपका पेट आसानी से भरेगा भी नहीं। तो वो ऑब्वियसली आप bulking मोड में हो तो आप कैलोरी सरप्लस आपको रखना, तो इसमें वाइट राइस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा ज़रूरी है ब्राउन राइस से। और हाँ, सेकंड थिंग, डाइजेशन भी ये बहुत जल्दी हो जाता है और ये आपका इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करता है। सबसे बेस्ट चीज़ कि आपको एनर्जी जिम में हमेशा रहेगा जब आप वाइट राइस इंटेक करोगे तो। Now fourth is nut family. Nut family में आपका आलमंड्स आ गया और पीनट आ गया। ये तो आप जानते हैं कि आलमंड्स और पीनट फैट प्रेजेंट करता है, बट ये गुड फैट प्रेजेंट करता है। ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट सोर्स है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आलमंड्स और पीनट प्रेजेंट करता है। फॉर एग्जांपल ये हेल्दी फैट है, polysaturated fat and mono unsaturated fat. ये विटामिन एंड मिनरल भी प्रेजेंट करता है। और आलमंड कंटेन, हाँ ये आलमंड्स में हमारे जो बादाम होते हैं उसमें मैग्नीशियम प्रेजेंट होता है। अब मैग्नीशियम का फ़ायदा क्या है कि मैग्नीशियम आपको वाइल स्लीपिंग बॉडी को रिलैक्स देता है। अब जितना अच्छे तरीके से आपका बॉडी रिलैक्स करेगा उतना अच्छा आप सो पाओगे। अब जितना अच्छा आप सो पाओगे उतना अच्छे से बॉडी को रेस्ट मिलेगा, और बॉडी को जितना अच्छा रेस्ट मिलेगा उतना अच्छे से बॉडी ग्रो करेगा। तो कहीं कहीं बहुत सारी चीज़ें छुपी होती है। फॉर एग्जांपल लोग समझते हैं कि आलमंड सिर्फ दिमाग तेज़ करने के लिए होता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आलमंड्स में मैग्नीशियम प्रेजेंट होता है जो कि बहुत सारी चीज़ें में हेल्प करता है। हाँ, मसल रिकवरी में भी आलमंड्स हेल्प करता है। फिर आलमंड्स में आपका जिंक प्रेजेंट होता है। अब जिंक का कहने का क्या मतलब, कभी-कभी आप ये चीज़ फील करते हो कि आप जिम में हो तो आप लो फील कर रहे हो, आप जिम मन नहीं कर रहा जिम करने का because of lack of zinc. तो जिंक बहुत इंपॉर्टेंट है आपको एनर्जी के लिए। तो आलमंड्स में आपका जिंक भी प्रेजेंट होता है, फॉस्फोरस भी होता है, फॉस्फोरस हाई एनर्जी मॉलिक्यूल है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आलमंड्स और पीनट्स एक ऐसी चीज़ है जिसमें apart from fat and protein बहुत सारी fibres, minerals, vitamins, phosphorus, zinc present होती है, जो अलग अलग क्राइटेरिया में इनडायरेक्टली आपको बॉडी को हेल्प मिलता। तो आपका सिक्स सोर्स है मिल्क एंड पनीर। ऑब्वियसली दोनों को मैंने इसलिए कंबाइन किया कि दोनों मिल्क ही से बना। तो मिल्क में हमारे प्रोटीन भी होता है और फैट भी होता है, और सबसे बड़ी चीज़ ये कैल्शियम, मिल्क में हमारे कैल्शियम होता है और कैल्शियम हमारे बोन के लिए, everyone knows that from the child that calcium हमारे बोन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, बोन को अपने स्ट्रॉन्ग करता है। तो मिल्क और पनीर की सबसे एक खासियत ये है कि आप किसी भी चीज़ में, ऑब्वियसली जब आप bulking में हो तो जैसे फॉर एग्जांपल आप पनीर है तो पनीर किसी भी सब्ज़ी का पनीर बना सकते हो, मटर की पनीर या फिर कोई भी एक्स वाई जेड, कोई भी कोई भी चीज़ में पनीर इंक्लूड कर दो आपको अच्छा ही लगेगा। तो पनीर का एक ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि आप उसको कहीं भी यूज़ कर सकते हो पनीर को। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप मिल्क लो, मिल्क में कैल्शियम होता है प्लस फैट प्रोटीन सब इंक्लूड होता है और पनीर मिल्क से ही बना होता है, तो पनीर भी आप इंटेक कर सकते हो। तो ये थी six main important bulking foods. First one आपका एग्स था, सेकंड वन आपका शकरकंदी था, स्वीट पोटैटो, थर्ड वन आपका ओट्स था, फोर्थ वन आपका राइस था, fifth one nuts and almonds and six is what milk and paneer. तो bulking मोड में आप जब भी रहो तो याद रखो कि जितना आपके लिए तीनों तीनों माइक्रो न्यूट्रिएंट्स इंपॉर्टेंट है, protein plus carbohydrates plus fat, तीनों का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। आपको कैलोरी सरप्लस में रखना है और हाई इंटेंसिटी वर्कआउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर जब तक नहीं आप मसल मसल को फटीग दोगे, मसल को तोड़ोगे, तब तक आपका बॉडी कैसे ग्रो करेगा। तो I hope इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें और फूड्स है, बट ये कुछ five to six important source है जो आपके लिए बॉडी के लिए बहुत हेल्पफुल है। So thank you for watching my video. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। सो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय।